Jai Ganesh. Swami Vivekanand युवाओं के प्रेरणा स्रोत, जिनका आज जन्म दिवस है, और Swami Vivekanand के जन्मदिवस को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। उन्नीस सौ चौरासी में निश्चित हुआ कि Swami Vivekanand का जन्म राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाएगा और पहली बार 1985 में 12 जनवरी 1985 को पहला राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया। स्वामी जी का जन्म 12 जनवरी अठारह को कोलकाता में हुआ था। स्वामी जी की आयु बहुत कम, उनतालीस वर्ष की आयु में उन्होंने अपने शरीर को त्याग दिया था। स्वामी जी की माता जी का नाम भुवनेश्वरी देवी गृहिणी थी और बहुत ही सात्विक और धार्मिक प्रवृत्ति की थी। उनके पिता विश्वनाथ दत्त वकील थे। भाई का नाम भूपेंद्र नाथ दत्त। भूपेंद्र नाथ दत्त का जिक्र हमेशा मॉडर्न हिस्ट्री में होता है। गुरु रामकृष्ण परमहंस और गुरु के परम भक्त रामकृष्ण परमहंस की बहुत सेवा की और रामकृष्ण परमहंस का आशीर्वाद भी प्राप्त हुआ। शिक्षा इनकी विद्यासागर कॉलेज और स्कॉटिश कॉलेज में हुई और इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। न्यूयॉर्क में जब ये शिकागो गए थे तो वेदांत सोसाइटी की भी स्थापना की थी। शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे को हुआ था। वहाँ पर अमेरिकी मीडिया ने स्वामी जी को साइक्लोनिक हिंदू कहा था। सुभाष चंद्र बोस ने स्वामी जी को आधुनिक भारत का निर्माता की संज्ञा दी। स्वामी जी ने जब शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में बोल रहे थे तो मात्र दो मिनट का समय दिया गया था, लेकिन उन दो मिनट में उन्होंने भारतीय दर्शन को इस प्रकार प्रस्तुत किया कि अमेरिका ही नहीं पूरा विश्व स्वामी जी का मुरीद हो गया। स्वामी जी लॉर्ड मैकाले के द्वारा जो प्रतिपादित है शिक्षा नीति, शिक्षा व्यवस्था, उसके विरोधी थे। स्वामी जी का कहना था कि जो मैकाले शिक्षा पद्धति है, पाश्चात्य शिक्षा पद्धति है, ये सिर्फ बाबुओं का निर्माण करती है, न कि व्यक्तित्व का निर्माण करती है।
स्वामी जी की, Swami Vivekanand इस शिक्षा पद्धति को नकारात्मक मानते थे क्योंकि ये व्यक्तित्व का विकास नहीं करती। इसको पढ़ करके सिर्फ मार्कशीट प्राप्त होती है। और उन्होंने अपने अनमोल वचनों में यदि फॉलो किया जाए, हम विद्यार्थियों के लिए बहुत ही अत्यंत महत्वपूर्ण है उनके वचन। अगर एक भी वचन को फॉलो कर लिया जाए तो जीवन महान हो जाएगा। इसको आज हम लोग पढ़ेंगे। उन्होंने कहा था, उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त नहीं हो जाता। इसका तात्पर्य यह है कि हम आंख खोल करके भी सोते नजर आते हैं, हम अपने लक्ष्यों को नहीं पहचान पाते और हमको अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कहीं ना कहीं हमारे अंतर्मन को जागृत करना पड़ेगा। फिर उसके बाद हर आत्मा ईश्वर से जुड़ी है, करना यह है कि हम इसकी दिव्यता को पहचानें, अपने आप को अंदर या बाहर से सुधार कर कर्म, पूजा, अंतर्मन या जीवन दर्शन, इनमें से किसी एक या सबसे ऐसा किया जा सकता है और अपने आप को खोल दें। यही सभी धर्मों का सारांश है। मंदिर, परंपराएं, किताबें, पढ़ाई, ये सब इससे कम महत्वपूर्ण है। इस बात को उन्होंने शिकागो धर्म सम्मेलन में बोला था। एक विचार लें और इसे ही अपनी जिंदगी का एकमात्र विचार बना लें। इसी विचार के बारे में सोचें, सपना देखें और इसी विचार पर जिएं। आपके मस्तिष्क, दिमाग और रगों में यही एक विचार भर जाए, यही सफलता का रास्ता है। इसी तरह से बड़े-बड़े आध्यात्मिक धर्म पुरुष बनते हैं। जो आईएएस के एस्पायरेंट हैं, सिविल सेवा के एस्पायरेंट हैं, अगर इन लाइन को अपने जीवन में ढाल लें तो उनको उनकी सफलता को प्राप्त करने से कोई रोक नहीं सकता। एक समय में एक काम करो और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा उसमें डाल दो और बाकी सब कुछ भूल जाओ। बहुत ही बेहतरीन, जितनी प्रशंसा किया जाए उतना कम। अनमोल धरोहर देखे गए हैं स्वामी जी हम लोगों को। पहले हर अच्छी बात का मजाक बनता है और फिर विरोध होता है, फिर उसे स्वीकार कर लिया जाता है। ये सब कहने के पीछे स्वामी जी का मकसद था कि हम अंदर से मजबूत, हमें अंदर से मजबूत होना चाहिए। एक अच्छे चरित्र का निर्माण हजारों बार ठोकर खाने के बाद ही होता है। खुद को कमजोर समझना सबसे बड़ा पाप है। बहुत ही शानदार कोटेशन है ये और हम लोगों को मोटिवेट करते हैं। सत्य को हजार तरीके से बताया जा सकता है, फिर भी वह एक सत्य ही होगा। बाहरी स्वभाव केवल अंदरूनी, अंदरूनी स्वभाव का बड़ा रूप है।
विश्व एक विशाल व्यायामशाला है जहां हम खुद को मजबूत बनाने के लिए आते हैं। बहुत ही बेहतरीन इस कोटेशन से पता चलता है कि जो विश्व रूपी व्यायामशाला है, इसमें हमको अगर सफलता अर्जित करना है तो नित्य अभ्यास करना पड़ेगा। शक्ति जीवन है, निर्बलता मृत्यु है, विस्तार जीवन है, संकुचन मृत्यु है, प्रेम जीवन है, द्वेष मृत्यु है। बहुत ही बेहतरीन स्वामी जी ने एक अनमोल खजाना जैसे हम युवाओं को देकर के गए। जब तक आप खुद पर विश्वास नहीं करते तब तक आप भगवान पर विश्वास नहीं कर सकते। बेहतरीन, शानदार। जो कुछ भी तुमको कमजोर बनाता है, शारीरिक, बौद्धिक या मानसिक, उसे जहर की तरह त्याग दो। स्वामी जी का ये कथन निश्चित रूप से हम लोगों को अंदर से बहुत मजबूत बनाता है और बहुत कुछ सिखाता है। स्वामी जी ने कहा था, चिंतन करो चिंता नहीं, नए विचारों को जन्म दो। हम जो बात बोते हैं वो काटते हैं, हम स्वयं अपने भाग्य के निर्माता हैं। स्वामी जी शिक्षा द्वारा लौकिक एवं पारलौकिक दोनों जीवन के लिए तैयार करना चाहते हैं। लौकिक दृष्टि से शिक्षा के संबंध में उन्होंने कहा है कि हमें ऐसी शिक्षा चाहिए जिससे चरित्र का गठन हो, मन का बल बढ़े, बुद्धि का विकास हो और व्यक्ति स्वावलंबी बने। पारलौकिक दृष्टि से उन्होंने कहा है कि शिक्षा मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता की अभिव्यक्ति है। वास्तव में जो स्वामी जी ने इस प्रारंभ में हम लोगों ने पढ़ा था कि स्वामी जी ने कहा कि जो मैकाले की शिक्षा पद्धति है ये सिर्फ बाबू बनाती है, न कि कोई व्यक्तित्व बनाती है। तो अगर इसको तो शिक्षा कहना है नहीं चाहिए, इसको अपंग शिक्षा कहना चाहिए, जो मैकाले शिक्षा पद्धति के जरिए शिक्षा परोसी जा रही है। Swami Vivekanand के शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत। पहला, शिक्षा ऐसी हो जिससे बालक का शारीरिक, मानसिक और आत्मिक विकास हो सके। अब ये चिंतन का विषय है कि क्या वर्तमान शिक्षा पद्धति से शारीरिक, मानसिक और आत्मिक विकास हो सकता है? उत्तर ना में ही मिलेगा। दूसरा, शिक्षा ऐसी हो जिसे बालक के चरित्र का निर्माण हो, मन का विकास हो, बुद्धि विकसित हो तथा बालक आत्मनिर्भर बने। नई शिक्षा नीति आई है, लेकिन उसमें भी इन चीज़ों को नहीं जगह दी गई है। वही मैकाले शिक्षा पद्धति को फिर एक बार जीवंत किया गया है।
बालक एवं बालिकाओं दोनों को समान शिक्षा देना चाहिए। बहुत बड़ा सेंटेंस है ये। धार्मिक शिक्षा पुस्तकों द्वारा न देकर आचरण एवं संस्कारों द्वारा देना चाहिए। पाठ्यक्रम में लौकिक एवं पारलौकिक, लौकिक माने सांसारिक, पारलौकिक माने संसार से परे यानी कि भवसागर, दोनों प्रकार के विषयों को स्थान देना चाहिए। शिक्षा गुरु गृह में प्राप्त की जा सकती है, यानी कि शिक्षा प्राप्त करने के लिए गुरु के पास जाना चाहिए। शिक्षक एवं छात्र का संबंध अधिक से अधिक निकट का होना चाहिए। बिल्कुल सही है, शिक्षक और छात्र के बीच में जितना इंटरेक्शन होगा उतना ही उस विद्यार्थी का लाभ होगा। सर्वसाधारण में शिक्षा का प्रचार एवं प्रसार किया जाना चाहिए। देश की आर्थिक प्रगति के लिए तकनीकी शिक्षा की व्यवस्था की जाए। स्वामी जी ने उस समय लिखा था तकनीकी की बात, जब कहीं तकनीकी का कहीं जिक्र नहीं होता था। मानवीय एवं राष्ट्रीय शिक्षा परिवार से ही शुरू करनी चाहिए। वेरी गुड। शिक्षा ऐसी हो जो सीखने वाले को के को जीवन संघर्ष से लड़ने की शक्ति दे सके। अब देखिए, स्वामी जी के अनमोल वचन से हम लोग इतना प्रभावित हुए हैं, हम इतना प्रभावित हुए हैं, इसको हमने दोबारा फिर लिखा है। बार बार पढ़ें इसको, बार बार पढ़ें। हर आत्मा ईश्वर से जुड़ी है। करना ये है कि हम इसकी दिव्यता को पहचानें, अपने आप को अंदर या बाहर से सुधार कर, कर्म, पूजा, अंतर्मन या जीवन दर्शन, इनमें से किसी एक या सबसे ऐसा किया जा सकता है और फिर आपको अपने आप को खोल दें। यही सभी धर्मों का सारांश है। मंदिर, परंपराएं, किताबें, ये पढ़ाई, ये सब इससे कम महत्वपूर्ण है। वही सारे कोटेशन एक बार फिर रिपीट किए गए हैं, जिससे बार बार इसको पढ़ना और अपने जीवन में इन कोटेशन को ढालना। फिर देखिए, राष्ट्रीय युवा दिवस 2030 करंट न्यूज़ के विषय में थोड़ी बात होगी। प्रतिवर्ष 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस आयोजित किया जाता है। इस दिन को उन्नीस सौ चौरासी में नामित किया गया और पहली बार 1985 में मनाया गया। इस दिन का उद्देश्य भारत के युवापन को दिशा देना और उन्हें राष्ट्र निर्माण के लिए सख्त के रूप में एकजुट करना। यह सामाजिक जुड़ाव तथा बौद्धिक और सांस्कृतिक एकता के सबसे बड़े प्रयासों में शामिल है। इसका लक्ष्य है भारत की विविधतापूर्ण संस्कृतियों को साथ लाना और उन्हें एक भारत श्रेष्ठ भारत के एकता के सूत्र में पिरोना है।
कभी भी निबंध लिखने के लिए इससे बहुत सारा मैटर मिलेगा। केंद्रीय युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय द्वारा कर्नाटक सरकार के सहयोग से 12 से 16 जनवरी तक कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। अब यहाँ पर प्रीलिम्स का क्वेश्चन बनता है कि 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में। थीम बहुत महत्वपूर्ण है, थीम भी क्वेश्चंस में पूछी जाती है। राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 की थीम विकसित युवा विकसित भारत। इस वर्ष बायोडिग्रेडेबल सामग्री का उपयोग करते हुए युवा महोत्सव को हरित उत्सव के रूप में मनाया जा रहा। फिर एक नई बात देखिए, जो युवा उत्सव है इसको हरित उत्सव के रूप में मनाया जा रहा है, ये भी एक महत्वपूर्ण पॉइंट है। भारत इस वर्ष जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है तथा युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय जी ट्वेंटी की वाई ट्वेंटी यानी कि यूथ ट्वेंटी गतिविधियों के लिए पूरे देश में वाई टॉक्स का आयोजन कर रहा है, यानी कि यूथ टॉक। राष्ट्रीय युवा महोत्सव वाई ट्वेंटी की थीम के बारे में युवाओं को संवेदनशील बनाकर देश भर में वाई ट्वेंटी के लिए उनकी भागीदारी सुनिश्चित करेगा। युवा शिखर सम्मेलन में निम्नलिखित मुद्दों को शामिल किया गया है। पांच मुद्दे हैं: कार्य, उद्योग, नवाचार और 21वीं सदी के कौशल का भविष्य। दूसरा है जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम में कमी। तीसरा है शांति निर्माण और सुलह। चौथा है साझा भविष्य, लोकतंत्र में युवा और शासन। और पांचवा है स्वास्थ्य और लोक कल्याण। तो ये स्वामी जी के आज जन्मदिवस पर हम लोगों को एक तरीके से अनमोल खजाना मिल गया है और इन चीज़ों को हम अपने जीवन में लागू करें और अपने जीवन में लागू करके हम अपने लक्ष्य प्राप्त करने में निश्चित रूप से सफलता प्राप्त करेंगे। इसी के साथ आज का वीडियो कंप्लीट हुआ। जय गणेश। स्वामी जी को बारंबार नमन।